Hello everyone, welcome to my new lecture, myself Manish. तो हम लोग nuclear physics पढ़ रहे हैं Bsc final Year वालों के लिए, जिसमें रेडियो एक्टिविटी वाला चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था, ठीक है। तो ये लेक्चर नंबर फाइव है, जिसमें क्या करेंगे आज जो radioactive series है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्या होता है radioactive series, उनमें कौन-कौन से एलिमेंट पाए जाते हैं और क्या प्रॉपर्टीज़ रहता है, वो सब देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हेडिंग डालते हैं, क्या हो जाएगा, radioactive series या फिर रेडियोएक्टिव श्रेणी हिंदी में, ठीक है। तो देखो एक्चुअली में है क्या, तो मैंने पहले ही बता चुका है कि कोई जो एक रेडियोएक्टिव एलिमेंट है वो क्या होता है, स्वतः ही विकिरण उत्सर्जित करते रहता है, चाहे अल्फ़ा हो या बीटा हो, है ना, या फिर गामा हो, क्या करते रहते हैं, स्वतः ही उन लोग विकिरण उत्सर्जित करते रहते हैं और अपने नाभिक में क्या करते हैं, परिवर्तन कर देते हैं उन नाभिकों की संख्या में। तो जब वो किसी दूसरे नाभिक में परिवर्तित होते हैं, अपने नाभिक में क्या है, कमी करेंगे अल्फ़ा बीटा उत्सर्जन करके, तो किसी दूसरे नाभिक में परिवर्तित हो जाएंगे। तो जब वो दूसरा नाभिक में जब परिवर्तित हो रहा है, यदि वो भी एक रेडियोएक्टिव एलिमेंट ही है, तो क्या होगा, वो स्थायी नहीं होगा, स्टेबल नहीं होगा। तो उसको स्टेबिलिटी प्राप्त करने के लिए क्या करेगा, वो फिर से किसी दूसरे रेडियोएक्टिव एलिमेंट में परिवर्तित होगा, ठीक है। जब तक वो किसी स्थायी नाभिक में परिवर्तित ना हो जाए पूरा पूरा, तब तक ये जो क्रिया है सब पूरा चलते रहती है। कोई मान लो ए एक ए नाभिक है जो रेडियोएक्टिव है, वो अल्फा या बीटा उत्सर्जित करके कि बी में कन्वर्ट होगा। बी भी मान लो कोई रेडियोएक्टिव एलिमेंट ही है, अब वो स्थायी नहीं है, तो वो सी में कन्वर्ट होगा। सी में कन्वर्ट करने के बाद मान लो वो भी रेडियोएक्टिव एलिमेंट नहीं है, मतलब वो भी एक रेडियोएक्टिव एलिमेंट ही है, तो वो डी में कन्वर्ट होगा, ई में कन्वर्ट होगा। तो ये जो सीरीज है पूरा चलते रहती है। कब तक चलेगी, जब तक कि कोई एक स्थायी नाभिक प्राप्त ना हो जाए, ठीक है। तो ये जो प्रक्रिया है ये एक चेन के रूप में चलती है, या फिर बोल सकते हो एक सीरीज या श्रेणी के रूप में चलती है, ठीक है। तो कोई भी जो रेडियोएक्टिव एलिमेंट है वो चार प्रकार की सीरीज का यहाँ पे निर्माण करती है। मतलब कोई एक रेडियोएक्टिव एलिमेंट है वो चेन के रूप में विघटित हो रही है, तो वो टोटल चार प्रकार की रेडियोएक्टिव series में विघटित होती है। अब चार कौन-कौन से हैं उसको यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। तो जो पहला जो श्रेणी है, या फिर ऐसे बोल सकते हो जो रेडियोएक्टिव श्रेणी होती है चार प्रकार की होती है, ठीक है। कौन कौन सी, पहला, पहला को बोलते हैं थोरियम सीरीज, थोरियम श्रेणी। दूसरा को बोलते हैं नेपच्यूनियम सीरीज, तीसरा को बोलते हैं यूरेनियम सीरीज, यूरेनियम श्रेणी, ठीक है, यहाँ पे भी श्रेणी। और जो चौथा है उसको बोलते हैं हम लोग एक्टिनियम सीरीज, तो कोई भी जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है इन्हीं चार श्रेणी में ही विघटित होती है, ठीक है। इन्हीं चार श्रेणी में से किसी एक श्रेणी में वो अपना जो विघटन का कार्य है वो उसको कंप्लीट करती है, ठीक है। चारों में डिफरेंस क्या है, तो जो थोरियम सीरीज होता है इसके जो परमाणु क्रमांक है, मतलब परमाणु जो भार है ए का मान, वो फोर एन के पूर्ण गुणक होगा। मतलब इसका जो परमाणु द्रव्यमान है ए का जो मान है, इसमें जो भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट आएंगे उसकी बात कर रहे हैं। थोरियम श्रेणी में जो भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, जैसे कि आप एक आध एग्जांपल ले लो, मान लो कोई एक एलिमेंट है जिसका ए का मान क्या है 220 है, अच्छा समझ लो, ठीक है। तो इसको मैं चार से डिवाइड करूंगा, तो चार से जब डिवाइड करूंगा तो क्या होगा, देखो चार पंचे बीस और दो बचेगा तो बीस हो जाएगा, फिर से कितना आएगा चार पंचे बीस, मतलब क्या हुआ पूरा पूरा डिवाइड हो गया, मतलब फोर एन का पूर्ण गुणक है। तो ये जो एलिमेंट है ए एलिमेंट है, मतलब कोई भी एक एलिमेंट है उसका तो ये ए का मान है। मान लो कोई भी एक एलिमेंट ले लो, जैसे कि थोरियम ही ले लो, ठीक है, तो उसका एक कोई आइसोटोप होगा जिसका ए का मान 220 होगा, ठीक है। तो ये इस फोर एन से पूरा पूरा डिवाइड हो गया, मतलब ये किस श्रेणी में आ जाएगा, थोरियम श्रेणी में आ जाएगा। समझ में आया? आगे और डिस्कस करते हैं, अभी तो बस एग्जांपल बताया। उसके बाद मान लो नेपच्यूनियम श्रेणी में कब आएगा, जब फोर एन प्लस वन होगा ए का मान, मतलब जैसे कि कोई एक एलिमेंट है जिसका ए का मान 221 है, तो इसको मैं फोर एन से डिवाइड करूंगा, मतलब चार से डिवाइड करूंगा, एन क्या है पूर्णांक है, इंटीजर है, ठीक है। चार से मान लो मैं डिवाइड करूंगा तो कितना बार में जाएगा, देखो चार पंचे बीस हो जाएगा और ये फिर चार पंचे बीस होगा, उसके बाद एक एक रिमाइंडर बच जाएगा, मतलब ये किसका गुणक है, फोर एन प्लस वन का गुणक है। तो ये किस श्रेणी में आएगा, नेपच्यूनियम श्रेणी में आएगा, ठीक है। उसके बाद यूरेनियम श्रेणी का क्या है, इसका है फोर एन प्लस टू और इसका रहेगा फोर एन प्लस थ्री। तो इस प्रकार से चार प्रकार की सीरीज़ होती है थोरियम, इसको डायरेक्ट याद कर लेना, thorium series, neptunium series, uranium series और एक होता है एक्टिनियम सीरीज़, ठीक है। कोई भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट है उसमें ए का मान को देखना है, ए का मान जितना है उसको हम लोग चार से डिवाइड करेंगे, चार से डिवाइड करने के बाद जितना बच रहा है, मान लो पूरा पूरा डिवाइड हो जा रहा है, कोई शेषफल नहीं बच रहा है या कोई रिमाइंडर नहीं बच रहा है, तो वो किस में आएगा, थोरियम सीरीज़ में आएगा। मान लो एक रिमाइंडर बच रहा है तो नेपच्यूनियम सीरीज़ में आएगा, दो रिमाइंडर बचेगा तो यूरेनियम सीरीज़ में आएगा, और यदि तीन बचता है तो वो एक्टिनियम सीरीज़ में आएगा। समझ में आया? तो बेसिकली बस इतना ही नॉलेज काफ़ी है। अब क्या करेंगे, देखो अब हम लोग पर्टिकुलर टेबल बनाएंगे और देखेंगे कि थोरियम श्रेणी में कौन-कौन से एलिमेंट आते हैं, उसका कौन-कौन सा वो क्षय कर सकता है, अल्फा बीटा कौन सा क्षय करता है वो देखेंगे। उसके बाद उसका हाफ लाइफ देखेंगे और नाम भी देखेंगे। तो इस प्रकार से अब चारों जो श्रेणी है उसका अलग-अलग हम लोग क्या करेंगे, श्रेणी देखेंगे और उसमें फिर आगे डिस्कस करते हैं, ठीक। देखो मैं क्या करता हूँ, पूरे टेबल को बनाता नहीं हूँ क्योंकि मैं बनाऊँगा तो टाइम वेस्ट बस होगा, तो उसको मैं स्क्रीन में ही शो कराता हूँ और मैं यहाँ पर फिर एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। इसका क्या टाइम बचेगा और लिखने का भी यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखो सबसे जो पहला सीरीज़ है थोरियम श्रेणी, इसका बता चुका हूँ मैं क्या प्रॉपर्टीज है कि ये फोर एन से डिवाइड होता है, मतलब फोर एन का इंटीजर होता है, पूर्ण पूर्ण गुणांक होता है, ऐसा समझ सकते हो। मतलब जो ए का मान रहेगा उसको मैं चार से डिवाइड करूंगा तो पूरा पूरा भाग चले जाएगा, कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा, तब वो थोरियम श्रेणी में आता है, ठीक है। तो देखो इसमें बात करते हैं कौन कौन से यहाँ पे नाभिक उपस्थित होते हैं। तो सबसे पहला थोरियम नाइन्टी टू थर्टी टू, मतलब देखो टू थर्टी टू को मैं अगर मैं चार से डिवाइड करता हूँ तो पूरा पूरा जाएगा, दो सौ बत्तीस को मैं चार से डिवाइड करूँगा मतलब फोर एन से डिवाइड करूँगा मतलब चार से डिवाइड करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा पूरा चले जाएगा, चार पंचे बीस और ये कितना हो जाएगा, बत्तीस बचेगा, तो कितना हो गया, चार छः चौबीस, चार सत्तर अट्ठाईस, चार अट्ठाईस बत्तीस, मतलब अंठावन, है ना, मतलब पूरा पूरा चले गया। तो ये फोर एन का डिवाइड, मतलब फोर एन का डिवाइड करने से पूरा पूरा भाग चले जा रहा है, मतलब थोरियम सीरीज यहीं से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो क्या हो गया, थोरियम नाइन्टी टू थर्टी टू से स्टार्ट होता है, वो फिर अल्फा पार्टिकल उत्सर्जित कर देगा, मतलब अल्फा पार्टिकल क्षय करेगा, तो फिर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, थोरियम अट्ठासी दो सौ अट्ठाईस में। देखो कोई भी अल्फा पार्टिकल उत्सर्जित करता है तो कितना कम होता है, टू एच ई फोर, या सॉरी टू एच, हाँ टू एच ई फोर इतना कम करता है। मतलब ए में क्या करेगा, चार का कमी करेगा, और जेड में या परमाणु क्रमांक या प्रोटॉनों की संख्या में कितना कमी करेगा, उसमें दो की कमी करता है। तो पहले कितना था, दो सौ बत्तीस था, उसमें चार की कमी हो गई, अल्फा पार्टिकल उत्सर्जित कर दिया, तो कितना बचेगा अब, दो सौ अट्ठाईस बचेगा। और उसी प्रकार यहाँ पे नब्बे था, उसमें भी दो, दो की कमी करेगा तो कितना बच जाएगा अब, अट्ठासी। ये भी एक, एक हिसाब से थोरियम ही है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये सेकंड टर्म आ जाएगा इस सीरीज़ का। उसके बाद वो फिर इसे बीटा पार्टिकल उत्सर्जित करके एक्टिनियम में कन्वर्ट होता है, ठीक है। एक्टिनियम का कितना हो जाएगा, एटी नाइन टू ट्वेंटी एट। देखो बीटा पार्टिकल में अभी स्टार्टिंग में बताया था, फिर भी एक बार बीटा पार्टिकल तो बाद में पढ़ेंगे ही। बीटा पार्टिकल में कैसे उत्सर्जित होता है, दो प्रकार से होता है, एक तो पॉजिट्रॉन उत्सर्जित करता है, दूसरा इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करता है। इलेक्ट्रॉन कब उत्सर्जित करेगा, ये कुछ इस टाइप से, ठीक है, माइनस वन कर देगा, न्यूट्रॉन की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होगा, मतलब ए के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन वहाँ पे कम हो जाएगा। और पॉजिट्रॉन में क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन की बढ़ोतरी हो जाती है। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, अभी दो सौ कितना था, अट्ठाईस था, और इधर कितना था, अट्ठासी था। अब बीटा पार्टिकल उत्सर्जित किया मतलब क्या हो गया, ये पॉजिट्रॉन उत्सर्जित कर रहे हैं अभी, ठीक है। तो एक इसमें बढ़ जाएगा और यहाँ पे जो ए का मान है इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, तो दो सौ अट्ठाईस का दो सौ अट्ठाईस ही रहेगा, और ये अट्ठासी से कितना हो जाएगा, नवासी हो जाएगा। और नवासी किसका होता है, तो एक्टिनियम का होता है। तो ये तीसरा चरण रहेगा इस सीरीज़ का, ठीक है। तो इसी प्रकार से ना देखो इसको क्या है, याद बस करना है, इसमें समझाने वाला कोई चीज़ नहीं है। अल्फा पार्टिकल में क्या उत्सर्जित होता है उसको आपको याद रखना है, बीटा पार्टिकल जब उत्सर्जित हो रहा है तो कितना चेंज होता है ये याद करना है। बाकी अब तो खुद श्रेणी बना सकते हो, बस किसको याद रखो, जो कौन सा पार्टिकल उत्सर्जित कर रहा है उसको बस याद रखो। तो पहला देखो क्या हो रहा है, पहला अल्फा उत्सर्जित कर रहा है, फिर बीटा, फिर से बीटा, फिर अल्फा अल्फा अल्फा, उसके बाद यहाँ तक समझ में आ गया। इसके बाद क्या करेंगे और आगे देखते हैं, ठीक है। मैं नीचे में इसको शो करा देता हूँ। तो नीचे में देखो उसके बाद इसे किस में कन्वर्ट हो जाएगा, पोलोनियम में। तो पोलोनियम में कन्वर्ट होने के बाद फिर से अल्फा उत्सर्जित कर सकता है या तो फिर बीटा उत्सर्जित करता है। मान लेते हैं अल्फा अल्फा उत्सर्जित किया तब किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वो लेड में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद एस्टेटिन में हो जाएगा, फिर बिस्मिथ में, फिर पोलोनियम में, फिर ये टी आई को क्या बोलते हैं देख लेना आप लोग। उसके बाद ही फिर लास्ट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, पी बी में कन्वर्ट होगा, मतलब लेड में कन्वर्ट होगा, जो कि एक स्थायी नाभिक बनेगा, ठीक है। ऊपर पहले भी एक पी बी में कन्वर्ट हुआ है, लेकिन वो स्थायी नाभिक नहीं था, क्योंकि उसका जो ए का मान था 212 था, ठीक है। वो स्थायी कब होगा, जब बयासी दो सौ आठ, पी बी का परमाणु क्रमांक कितना होता है, बयासी होता है, और ए का मान कितना होता है, 208। जब इसमें आ जाएगा ना तभी क्या होगा, पूरा पूरा वो स्थायी नाभिक में परिवर्तित होगा। उससे पहले जब आ रहेगा तो वो स्थायी नाभिक नहीं बनता, वो भी एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट ही रहता है, इसलिए और वहाँ पे बीटा क्षय या फिर अल्फा क्षय करते रहता है। तो जब इसमें आएगा तभी वो पूरा पूरा स्थायी नाभिक बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक सीरीज़ है। तो इसमें बता दिया कैसे याद करना है इसको, कौन से क्षय वहाँ पे कर रहा है उसको बस याद रखो, बाकी नाम को याद मत रखो। नाम तो तुमको अपने से निकालते बन जाएगा। जैसे अल्फा उत्सर्जित कर रहे हैं तो दो की कमी कर देना, मान लो बीटा उत्सर्जित कर रहा है तो एक की बढ़ोतरी या फिर एक की कमी, ऐसा करके ना आप लोग पूरा निकाल सकते हो, ठीक है। ऐसे एग्जाम में डायरेक्ट मेरे ख्याल से पूरा श्रेणी का नाम तो नहीं पूछेगा, बस थोड़ा बहुत ये पूछेगा, दो नंबर में जैसे आना रहेगा कि कितना से डिवाइड होता है, कौन कौन से श्रेणी होता है उसका नाम बताइए, और किसमें जाके वो स्थायित्व को प्राप्त करता है, इसको बस पूछेगा, ठीक है। सभी जो श्रेणी है ना सब में अलग अलग लास्ट में एलिमेंट आता है। जैसे कि इसके में बात करें तो लास्ट में कौन सा आ रहा है, लेड आ रहा है, ठीक है। उसके बाद जो नेपच्यूनियम सीरीज रहेगा ना उसमें बिस्मिथ में आके वो स्थायित्व को प्राप्त करता है। उसके बाद जो यूरेनियम श्रेणी रहेगा उसमें भी लेड में ही आके स्थायित्व को प्राप्त करेगा। उसके बाद जो चौथा सीरीज है उसमें भी लेड में आके ही स्थायित्व को प्राप्त करेगा, लेकिन उसमें जो एक मान है वो डिफरेंट डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। तो इसको बस याद रखना है, बाकी नाम मैं यहाँ समझाने के लिए बता दिया हूँ कि कैसे कैसे होता है, ठीक है। और उसके बाद जो अर्धायु काल है ना उसको भी आप लोग एक बार देख सकते हो। तो जो पहला है थोरियम से फिर सेकंड थोरियम में जब जाएगा तो उसका अर्ध अर्धायु काल कितना है, एक दशमलव तीन नौ गुणा दस की घात दस वर्ष, मतलब बहुत समय लग जाता है। इसीलिए कोई भी जो एलिमेंट है वो पूरा पूरा विघटित नहीं हो पाता, मतलब पूरा पूरा स्थायित्व को प्राप्त नहीं कर पाता, बहुत समय लग जाएगा। क्योंकि देखो खुद ही देखो एक दशमलव तीन नौ गुणा दस की घात दस वर्ष, दस की घात दस वर्ष मतलब समझ रहे हो, अब दस की घात तीन मतलब कितना होता है, एक हज़ार वर्ष। उसी प्रकार दस की घात दस मतलब यहाँ पे दस बार जीरो लगाओ, ठीक है, कितना हो गया, तीन तीन छः तीन नौ एक दस। अब इतने साल बाद जो थोरियम 200 कितना था, 232 था, वो कन्वर्ट होगा थोरियम 228 में, इतने साल बाद। उसके बाद फिर सेकंड वाला कौन सा है, छः दशमलव सात वर्ष, थोरियम से फिर एक्टिनियम में कन्वर्ट कब होगा, छः दशमलव सात वर्ष बाद आधा होगा, मतलब उतने साल लग जाएंगे उसको एक नाभिक से दूसरे नाभिक में बदलने में, ठीक है। तो इसीलिए पूरा पूरा विघटित होने में, मतलब पूरा पूरा उसको लेड में आने में बहुत समय लग जाता है, अनंत समय लग जाता है, ठीक है। तो ये हो गया पहला तुम्हारा थोरियम सीरीज़। देखो इसमें समझाने लायक कुछ है नहीं, इसको बस रटने वाला चीज़ है। एग्जाम में आपके सिलेबस में होगा तो इसको याद करो, और नहीं होगा तो आप लोग इसको स्किप करो, बस पढ़ने के लिए यहाँ पे आप लोग नॉलेज के लिए इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। और बस इतना याद रख लो कि नाम क्या क्या होता है और उसमें कितने से इसका पूर्ण गुणक होता है। तो पहले वाले में फोर एन, उसके बाद फोर एन प्लस वन, फिर टू, फिर थ्री, इस टिप से आपको याद कर लेना है, ठीक है। लास्ट में जब पीबी में आएगा तो यहाँ पे स्थायित्व को प्राप्त कर लेगा।
तो ये पूरा कंप्लीट हो गया आप लोग का थोरियम सीरीज़। इसके बाद बात करते हैं नेपच्यूनियम सीरीज़ की। तो नेपच्यूनियम सीरीज़ के बारे में मैं पहले बता दिया हूँ कि क्या होता है, फोर एन प्लस वन से डिवाइड होता है, मतलब उसको हम लोग चार से डिवाइड करो, जो ए का मान रहेगा उसमें वो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, उसके बाद एक उसमें रिमाइंडर बचेगा, तब वो नेपच्यूनियम सीरीज़ में आएगा, ठीक है। तो उसमें कैसे कैसे विघटित होता है, तो सबसे पहले जैसे प्लूटोनियम है तो उसका कितना होता है चौरानवे दो सौ इकतालीस, फिर वो तो बीटा पार्टिकल उत्सर्जित कर सकता है या तो फिर अल्फा पार्टिकल उत्सर्जित करता है। मान लेते हैं कि वो बीटा पार्टिकल उत्सर्जित किया, ठीक है, फिर वो किसी दूसरे नाभिक में कन्वर्ट होगा, ए एम, पता नहीं ए एम को क्या बोलते हैं, ठीक है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, कुछ बोलते होंगे इसको भी। और उसके बाद फिर यूरेनियम में आ जाएगा, यूरेनियम के आने के बाद फिर वो नेपच्यूनियम में आएगा, नेपच्यूनियम के बाद ये पी ए में कन्वर्ट होगा, उसके बाद फिर से यूरेनियम, फिर थोरियम, फिर रेडॉन, इस प्रकार से क्या होगा, ये रेडियो एक्टिव विघटन होगा, ठीक है। उसके बाद फिर और आगे कंटिन्यू चलते जाएगा, रेड, रेडॉन के बाद फिर वो एक्टिनियम में, फिर फ्रांसियम में, फिर एस्टेटिन में, ऐसे करते कन्वर्ट कन्वर्ट करते करते लास्ट में कहाँ पे आके लैंड करेगा, बिस्मिथ में आके आके लैंड करेगा। जब बिस्मिथ में आ जाएगा तब वो क्या होगा, पूरा पूरा स्थायी नाभिक बन जाएगा, ठीक है। इसमें भी बहुत समय लग जाते हैं, देखो पहले में क्या तेरह वर्ष, फिर चार सौ बावन वर्ष, मतलब बहुत समय लग जाएंगे पूरा पूरा विघटन होने में, ठीक है। और जो इधर का जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है उसमें कम समय लग रहा है, जैसे दस दिन चार दशमलव आठ मिनट, ठीक है। और लास्ट में जब बिस्मिथ में आएगा तो पूरा पूरा स्थायी नाभिक बन जाएगा, ठीक है। तो इस टिप से ये सेकंड सीरीज़ हो जाएगा। बात करते हैं थर्ड सीरीज़ के बारे में। थर्ड सीरीज़ में क्या होगा, यूरेनियम सीरीज़। यूरेनियम सीरीज़ मतलब उसमें जब ए का जो मान है उसको हम लोग फोर एन से डिवाइड करेंगे तो कितना रिमाइंडर बचेगा, दो रिमाइंडर बचेगा, तो उसको बोलेंगे हम लोग यूरेनियम सीरीज, ठीक है। इसमें कौन कौन से नाभिक आते हैं उसको देख लो। पहले यूरेनियम से स्टार्ट होगा यहाँ पे, उसके बाद थोरियम में कन्वर्ट होगा, फिर ये पी ए में, फिर यूरेनियम, थोरियम, रेडॉन, फ्रांसियम, ऐसे करके पूरा कन्वर्ट होकर लास्ट में कहाँ पे लैंड करेगा, पी बी में लैंड करेगा। मतलब कौन से में, दो सौ छः वाले में। पहले वाले में क्या हो रहा था, दो सौ आठ में हो रहा था, ठीक है। यहाँ पे पीबी का ही एक दूसरा स्थायी आइसोटोप में कन्वर्ट हो रहा है, जिसका परमाणु क्रमांक बयासी और जो परमाणु भार है वो दो सौ छः रहेगा, ठीक है। तो इस टाइप से पूरा ये यूरेनियम सीरीज़ विघटन करेगा। उसके बाद जो चौथा सीरीज है इसको देख लो, वो है एक्टिनियम सीरीज़। एक्टिनियम सीरीज़ में क्या होगा, सबसे पहले यूरेनियम बयानवे दो सौ पैंतीस का विघटन होना स्टार्ट होगा, फिर उसके बाद थोरियम, फिर ये P A, actinium, thorium, francium, ऐसे करते करते कहाँ पे आके लैंड करेगा, लास्ट में लेड में ही आके लैंड करेगा। मतलब कोई भी जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है ना, वो जनरली लेड में जब आता है तब वो स्थायित्व को प्राप्त कर लेता है, ठीक है। और इसके जो पहले जो सीरीज़ था, मतलब जो नेपच्यूनियम सीरीज़ था, वो बिस्मिथ में आके लैंड कर रहा था, मतलब बिस्मिथ में आके क्या कर रहा था, वो स्थायित्व को प्राप्त कर रहा था, ठीक है। तो इसको बस याद रखो, फर्स्ट का याद रखो, लास्ट का याद रखो, बाकी बीच का आप लोग वहाँ से बना सकते हो, ठीक है। तो इस टाइप से पूरा चारों प्रकार की सीरीज़ होती है। और मैं पहले बता चुका हूँ कि इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा बस इसको बारे में समझना है कि इसमें क्या क्या होता है, बाकी इसको आप लोग स्किप कर सकते हो, ठीक है।
तो इसमें तो और कुछ बताने लायक नहीं है, बस इतना याद कर लो। और ये समझ में आ गया ना कि अल्फा पार्टिकल जब उत्सर्जित होता है तब क्या होता है, बीटा पार्टिकल उत्सर्जित होता है तब क्या होता है। इसमें टू एच ई फोर मतलब चार की कमी होगा, इसमें दो की कमी होगा, ठीक है। और बीटा पार्टिकल में ये कुछ इस टाइप से होता है और ये कुछ इस टाइप से होता है, ठीक है। तो एक एक बढ़ भी सकता है, एक घट भी सकता है। इसको बोलते हैं पॉजिट्रॉन उत्सर्जित करना, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करना। बीटा पार्टिकल दो प्रकार की होती है, एक और होती है तीन प्रकार की होती है, इलेक्ट्रॉन कैप्चर करके एक तीसरा होता है, ठीक है। उसमें कोई चेंजमेंट नहीं आता, तो उसको छोड़ो अभी। तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा आई होप। पूरे चार प्रकार की सीरीज था ये, ठीक है। इसमें इतना ही रखते हैं, ज़्यादा कुछ बताने लायक इसमें है नहीं और, ठीक है। तो इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन इसमें था नहीं। इसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर रहेगा उसमें देखेंगे हम लोग जो अल्फा पार्टिकल है उसका रेंज देखेंगे कि जो अल्फा पार्टिकल है वो कहाँ तक जाके, मतलब जैसे अल्फा पार्टिकल क्या होता है हम लोगों ने पढ़ा होगा कि उसका जो पेनिट्रेशन पावर है वो काफ़ी कम होती है, मतलब थोड़ा दूर जाएगी उसके बाद वो ख़त्म हो जाती है, ऐसा समझ सकते हो, ठीक है। जो गामा रेज होती है बहुत ज़्यादा पेनिट्रेशन पावर रखती है, गामा जो करने होते हैं वो हमको भी छेद करके दूसरे साइड से निकल जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अल्फा पार्टिकल के साथ ऐसा नहीं होता। तो अल्फा पार्टिकल कितना रेंज तक जा सकती है उसको देखेंगे, रेंज ऑफ अल्फा पार्टिकल्स, इसको नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। तो ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, bye bye.